DMK के नेताओं की अगर यही हरकतें रहीं और Sanatan Dharma के खिलाफ इसी तरह की बकवास वो करते रहे तो Gaumutra वाले राज्यों में नहीं, saand वाले राज्यों में भी BJP का परचम लहरा जाएगा। जहां तक सवाल है संसद में Gaumutra छिड़कने का, तो संसद वैसे ही मंदिर है और पंचगव्य मंदिर में प्रयोग होता ही है, स्वागत है।
इस तरह के बयानबाजी से क्या शो करना चाहते हैं? क्या धार्मिक भावना को ठेस पहुंचा रहे हैं?
ये सब रावण के खानदान के लोग हैं, आसुरी शक्तियां हैं, भारत को बर्बाद करना चाहती हैं, भारत से सनातन को मिटाना चाहते हैं, भारतीय लोकतंत्र को ख़त्म करना चाहते हैं।